गाइस आज इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसे टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि टीचिंग जॉब के लिए प्राइवेट स्कूल Interview में पूछे जाते हैं। यदि आप फ्रेशर और स्कूल से टीचिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, मतलब कि टीचिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं, या फिर आप पहले से किसी स्कूल में टीचिंग कर रहे थे, एक्सपीरियंस्ड होल्डर हैं और इस साल अपना स्कूल चेंज करना चाहते हैं, मतलब कि किसी दूसरे स्कूल में आप टीचिंग करना चाहते हैं, तो दोनों ही को Interview राउंड से होकर गुजरना पड़ता है। चाहे आप फ्रेशर हो या फिर आप एक्सपीरियंस टीचर हो, दोनों ही को Interview को फेस करना होता है। और यदि आपको पहले से ही पता चल जाए कि Interview में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस कौन से हैं, जो कि Common questions हैं जो मोस्टली Interview में पूछे जाते हैं, तो आप उसकी तैयारी पहले से ही कर सकते हैं और आपके Interview में सक्सेस होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बन जाते हैं। इसलिए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम जानने वाले उन टेन क्वेश्चंस के बारे में जो कि मोस्टली प्राइवेट स्कूल में Interview के दौरान पूछे जाते हैं। So let's get started. So guys, हमारा सबसे पहला और सबसे कॉमन क्वेश्चन है जो कि मोस्टली Interview में पूछा जाता है, tell me about yourself, tell me about yourself. अब इस क्वेश्चन को अलग-अलग तरह से घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है। इससे ये भी कहा जा सकता है कि टेल अस अबाउट योरसेल्फ, या फिर tell me something about yourself, या इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो इस तरह से क्वेश्चंस को घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है, लेकिन ओवरऑल इंटरव्यूअर का मतलब यही होता है कि वो आपके बारे में जानना चाहता है। तो सिंपली वो कह सकता है टेल मी अबाउट योरसेल्फ, या फिर आपसे कहा जा सकता है टेल अस अबाउट योरसेल्फ या इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो यहाँ पर आपको Interview में अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना होता है। बताइए अपनी क्वालिफिकेशन बताइए, अपना एक्सपीरियंस बताइए, अपने अचीवमेंट्स बताइए और अपनी स्ट्रेंथ बताइए। बस ये बेसिक चीज़ें हैं, इनको आप बता सकते हैं Interview के दौरान अपने आप को इंट्रोड्यूस कराने के लिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि है why did you choose this profession, why did you choose this profession, मतलब कि आपने इस प्रोफेशन को क्यों चुना। तो यहाँ पर देखिए आपको बताना होता है कि आप टीचिंग फील्ड में क्यों आए और आप एक टीचर ही क्यों बनना चाहते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं और अगर फ्रेशर हैं तो आप टीचर क्यों बनना चाहते हैं, और अगर आप एक्सपीरियंस टीचर हैं तो आपने ये प्रोफेशन को क्यों चुना। तो यहाँ पर आपको स्टार्टिंग अपने पॉजिटिव व्यूज से करना होती है। यहाँ पर आपको बताना होता है कि since my childhood I wanted to become a teacher, it's my dream, मतलब कि बचपन से ही मैं एक टीचर बनना चाहता था, ये मेरा सपना था और मुझे टीचिंग से लव है, टीचिंग मेरा पैशन है। इस तरह से कुछ पॉजिटिव आपको आंसर देना होगा जिससे कि एक इंप्रेशन अच्छा जाए और आपके सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाए। तो इस क्वेश्चन का आंसर को बहुत सोच समझ के दीजिएगा। जब भी ये क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है why did you choose this profession, आपने ये पेशा क्यों चुना, ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक पॉजिटिव आंसर दे देना है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जो कि कॉमन क्वेश्चन है, मोस्टली स्कूल में पूछा जाता है टीचिंग जॉब के लिए अगर आपने अप्लाई किया है तो why do you want to teach at this school, why do you want to teach at this school, कि आप इस स्कूल में क्यों पढ़ाना चाहते हैं। देखिए स्कूल्स तो बहुत सारे होते हैं, जिस एरिया में आप रहते हैं, जिस टाउन से, जिस सिटी से आप बिलोंग करते हैं, वहाँ पर और भी बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स होंगे। लेकिन जिस स्कूल में आप Interview के लिए गए हैं और आपका Interview चल रहा है तो एक कॉमन क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि why do you want to teach at this school, मतलब ये है कि आप इस स्कूल में क्यों पढ़ाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको इस स्कूल की प्रेज करना है, उस स्कूल की तारीफ़ करना है। पहले से ही आपको उस स्कूल की इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है और आपको बता देना है, जैसे कि इस स्कूल का डिसिप्लिन अच्छा है, यहाँ पे स्कूल में पढ़ने वाले जितने भी बच्चे हैं वो वेल डिसिप्लिन है, काफ़ी अच्छे मैनेजमेंट है, तो वहाँ पर आपको पॉजिटिव व्यूज़ रख देना है। मतलब कहने का ये है कि आपको उस स्कूल की तारीफ़ करना है, जो चीज़ें आपने ऑब्जर्व की हैं और वहाँ की टाइमिंग को लेकर, वहाँ के मैनेजमेंट को लेकर और वहाँ के डिसिप्लिन को लेकर, ये सारी चीज़ों के बारे में आप बता सकते हैं, ठीक है। इससे एक इम्प्रेशन अच्छा जाएगा, जिससे कि आप उस स्कूल की तारीफ़ करेंगे, क्योंकि आपने उसी स्कूल को क्यों चुना, क्या स्पेशलिटी है, क्या खासियत है उस स्कूल की, यहाँ पर आप अब टीचिंग करना चाहते हैं, ठीक है। ये हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन था। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो गाइस, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how will you handle such type of students. मतलब कि आपसे कहा जा सकता है कि क्लास में वीक बच्चे भी होते हैं, इंटेलिजेंट भी होते हैं, बदमाश भी होते हैं, तो इस तरह के बच्चों को आप कैसे हैंडल करेंगे कि वीक बच्चे हैं आप उन्हें कैसे हैंडल करेंगे, कुछ बच्चे मिस्चीवियस हैं, बहुत ज़्यादा शरारती होते हैं, आप वहाँ पर उनको कैसे हैंडल करेंगे। तो यहाँ पर आपको अपने एक्सपीरियंस को बता देना है कि अगर आप टीचिंग कर रहे हैं और आपके जो स्टूडेंट्स हैं उसमें कुछ कमज़ोर बच्चे हैं, कुछ इंटेलिजेंट बच्चे भी हैं, कुछ मस्ती करने वाले बच्चे भी हैं, तो आप उनको कैसे हैंडल करेंगे। तो यहाँ पर आपको बहुत ही सोच समझ कर आंसर बताना है, अपने एक्सपीरियंस को शेयर करना है कि किस तरीके से इस टाइप के स्टूडेंट्स को हैंडल किया जाएगा। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। सो गाइस, हमारा नेक्स्ट कॉमन क्वेश्चन है how will you evaluate students और योरसेल्फ। मतलब कि आप स्टूडेंट्स का और अपना मूल्यांकन कैसे करेंगे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोस्टली इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है कि आप अपना मूल्यांकन और स्टूडेंट्स का मूल्यांकन कैसे करेंगे। तो यहाँ पर भी आपको बहुत ही सोच समझ कर आंसर देना है कि जिन स्टूडेंट्स को आप टीचिंग कर रहे हैं तो उनका आप एवेल्यूएशन कैसे करेंगे, उनका मूल्यांकन आप किस तरीके से करेंगे और अपना आपको मूल्यांकन आप कैसे करेंगे। तो इसका भी आंसर आपको तैयार कर लेना है, बहुत सोच समझ के इस क्वेश्चन का आंसर आपको प्रोवाइड करा देना है। इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपका, what's your strength and weakness. तो आपको अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस बता देना है। तो बहुत ही सोच समझकर आपको अपनी स्ट्रेंथ बताना है, इसकी तैयारी आपको पहले से करना है। तो आप कह सकते हैं कि I am self motivated, I am well discipline, I am punctual, I am quick learner. तो इस तरह से आप अपनी स्ट्रेंथ को बता सकते हैं। मतलब कि I can I can face challenges and I am self motivated, I am discipline person, I am hard working. ये आपकी स्ट्रेंथ हो सकती है। तो अपनी स्ट्रेंथ में इस तरह के सेंटेंसेस का यूज़ कर सकते हैं। और आप अपनी वीकनेस को ऐसे बताएं कि जो कहने में तो वीकनेस है लेकिन एक्चुअल में वो आपका एक स्ट्रेंथ होना चाहिए। इस तरह से आप कोई अच्छा पॉइंट बता सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा स्ट्रेंथ का और वीकनेस का, जो आपको खुद से तैयार करना है, मैं आपको नहीं बता सकता है। बस आपको मैंने हिंट कर दिया है कि किस तरह टाइप से आपके अपने क्वेश्चन का आंसर तैयार करना है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है what's your strength and weakness. तो आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है, तो आप अपनी स्ट्रेंथ बताइए और अपनी वीकनेस को बताइए। ये आप खुद से तैयार कर लीजिए, अपने आप से क्वेश्चन करिए कि आपकी स्ट्रेंथ एक्चुअल में क्या है और आपकी वीकनेस एक्चुअल में क्या है, जो उनके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट हो वीकनेस कहने के लिए, लेकिन वहाँ पे स्कूल को फ़ायदा मिले।
कुछ ऐसा आंसर आपको देना होता है, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो गाइस हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है, why should we hire you, कि हम आपको यहाँ पर क्यों रखें। अब आपको यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस को बताना है, आपके अचीवमेंट्स को बताना है, आपकी क्वालिफिकेशन को बताना है कि on the basis of my knowledge and experience I am able to work in this, in this school. तो इस तरह से आपको एक पॉजिटिव आंसर देना है कि आपको यहाँ पर क्यों रखा जाए। और भी कैंडिडेट्स हैं, और भी टीचर्स हैं जिन्होंने अप्लाई किया है, जिनका टर्न आने वाला है और जो टीचर बनना चाहते हैं या फिर इस स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, तो हम आपको ही क्यों हायर करें, आपको ही हम चांस क्यों दें। तो आपके अंदर क्या स्पेशलिटी है, क्या स्पेशल क्वालिटीज़ हैं, तो आपको यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस को शेयर करना है, अपने नॉलेज को शेयर करना है, ठीक है। और आपको अपनी क्वालिफिकेशन के साथ साथ अपने अचीवमेंट्स को बताना है, जिससे कि आप कॉन्फिडेंटली उनसे कह सकें कि आप हमें यहाँ पर रखेंगे तो आपके स्कूल को ग्रो करने में हम एक अच्छा रोल प्ले करेंगे, जिससे कि आपके स्कूल और आपके स्कूल में पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम ऊंचाइयों पर लेके जाएंगे। तो इस तरह से कुछ आप आंसर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, what are the qualities required to be a good teacher, what are the qualities required to be a good teacher, कि एक अच्छा टीचर बनने के लिए कौन सी क्वालिटीज़ की रिक्वायर्ड होती है, कौन सी क्वालिटीज़ की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको बता देना है नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट। तो सबसे पहली बात तो यही होती है कि एक अच्छा टीचर बनने के लिए उसको अपने सब्जेक्ट पर कमांड होना चाहिए, अपने सब्जेक्ट पर पकड़ होना चाहिए। जो भी सब्जेक्ट वो पढ़ाना चाहता है, चाहे वो इंग्लिश हो, मैथ्स हो, या फिर इसके अलावा फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, या फिर साइंस हो, सोशल साइंस हो, जनरल नॉलेज हो, कंप्यूटर हो, जो भी सब्जेक्ट पढ़ाना वो चाहता है, जिस भी सब्जेक्ट का वो टीचर है, तो उसको उस सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए, अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए, अच्छी कमांड होना चाहिए, उस सब्जेक्ट पर पकड़ होना चाहिए। तो सबसे पहली बात तो यही होती है कि नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट, मतलब आप चार पाँच पॉइंट्स बता सकते हैं, आपसे फाइव पॉइंट्स भी पूछे जा सकते हैं, तो आप पॉइंट्स तैयार कर सकते हैं। आप कह सकते हैं नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट पहली चीज़। दूसरी चीज़ आप कह सकते हैं पैशन फॉर टीचिंग, मतलब कि टीचिंग करने का एक पैशन होना चाहिए, टीचिंग करने का एक जुनून होना चाहिए कि भाई टीचिंग करना मैं चाहता हूँ, ठीक है। ऑप्टिमिज्म बता सकते हैं आप, ऑप्टिमिज्म कह सकते हैं, या फिर कह सकते हैं लव फॉर चिल्ड्रन, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं लाइफ लॉन्ग लर्नर, ठीक है। तो इस तरह से पॉइंट्स तैयार कर सकते हैं और आप बता सकते हैं कि एक अच्छा टीचर बनने के लिए ये जो क्वालिटीज़ हैं इनकी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, why are you looking for a job change, why you looking for a job change, कि अगर आप पहले से किसी स्कूल में टीचिंग कर रहे थे तो अब आप अपना जॉब को चेंज करना क्यों चाहते हैं और दूसरे स्कूल में टीचिंग करना क्यों चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको पहले वाले स्कूल की बुराई नहीं कर रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें आपको बताना है जो वहाँ पर सूट नहीं कर रही थी।
जिससे कि उन्हें ऐसा ना लगे कि आप वहाँ पर उस स्कूल की बुराई करके इस स्कूल में आ रहे हैं और कल को आप इस स्कूल को लीव करेंगे तो इस स्कूल की आप बुराई करके किसी दूसरे स्कूल में जाएंगे। तो याद रखिएगा, आप अगर एक कंपनी चेंज करते हैं, एक स्कूल चेंज करते हैं, तो वहाँ पर आपको पहले वाले की बुराई नहीं करना है। कुछ ऐसे पॉइंट्स आपको बताना है जो आपको सूट नहीं हो पा रहे थे, जिसकी वजह से आप कोई स्विच करना चाहते हैं और दूसरे स्कूल में ट्राई करना चाहते हैं। ऐसा कुछ आंसर आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन की, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी के लिए इतने जो नाइन क्वेश्चन हमने बात किए हैं, इसी के लिए आप Interview में जाएंगे। वो क्वेश्चन है how much do you expect, के आप कितना वेतन, कितनी सैलरी लेना एक्सपेक्ट करते हैं। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉमन क्वेश्चन है, क्योंकि भाई हर एक इंसान पैसा कमाना चाहता है और पैसे कमाने के लिए तो आपने अप्लाई किया होगा और एक टीचर बनना चाहते हैं या स्कूल में आप टीचिंग करना चाहते हैं, तो भाई मेन पर्पज़ यही होता है कि आपको अर्निंग करनी है, ठीक है। मेन तो अर्निंग पे बात आती है, बाकी तो सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन आप स्कूल में जाएंगे तो फ्री सर्विस के लिए और फ्री सेवा के लिए कोई भी नहीं जाता है, वहाँ पर डील करना होगी। अब आपको सैलरी के बारे में बात करना होगी, तो सैलरी के बारे में आप कॉन्फिडेंटली बात कर सकते हैं, how much do you expect. तो इसके लिए आपको देखिए पहले से आपको पता कर लेना है कि वो जो स्कूल है वहाँ पर कितनी सैलरीज टीचर्स को दी जाती है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आपके अंदर क्वालिफिकेशन क्या है, जो रिक्वायरमेंट थी जब वहाँ पे वैकेंसीज आती है तो क्या क्वालिफिकेशन मांगी मांगी गई थी, वो क्वालिफिकेशन आपके अंदर है कि नहीं है, ठीक है। तीसरी चीज़, अगर आपको एक्सपीरियंस है, पहले से आपका एक्सपीरियंस है, पहले से किसी स्कूल में आप पढ़ा रहे हैं, सब्जेक्ट पे आपकी कमांड है, तो आप अच्छी खासी डिमांड कर सकते हैं। आप सोच समझ कर वहाँ पर आप डिमांड कर सकते हैं उस स्कूल की रेपुटेशन को देखते हुए कि वहाँ पर इस स्कूल में फिफ्टीन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड कितनी सैलरी यहाँ पर दी जाती है, उसके अकॉर्डिंग आप डिमांड कर सकते हैं। ऐसा भी ना हो कि आप वहाँ पर जो मांगने गए हैं और आप कहो कि भाई आप हमें दो तीन हज़ार रुपये दोगे तो हम दो तीन हज़ार में भी तैयार हो जाएंगे, ऐसा नहीं है, आपको डील करना होगी, ठीक है। मतलब लगना चाहिए कि आपका जो नॉलेज है, आपका क्वालिफिकेशंस है, आपका एक्सपीरियंस है, तो ये सारे चीज़ों को मैटर करते हुए आप सैलरी की डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। How much do you expect, तो इसका आंसर भी आपको वहाँ पे बता देना है। तो ओवरऑल मैंने ये टेन क्वेश्चंस बता दिए हैं और आंसर्स मैंने आपको हिंट कर दिए हैं। पूरे आंसर मैंने आपको डिटेल में नहीं बताए, सिर्फ मैंने आंसर आपको हिंट करे हैं। अब आप इन क्वेश्चंस के आंसर खुद प्रिपेयर कर सकते हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर की तैयारी आप अच्छे से कर सकते हैं और Interview की प्रैक्टिस पहले से ही कर सकते हैं अगर आपका Interview होने वाला है। तो best of luck for your interview. आपके Interview के लिए पहले से ही मैं आपको बेस्ट ऑफ लक कहना चाहूँगा, जिससे कि जो भी इंटरव्यूज़ की तैयारी कर रहे हैं, जिन भी टीचर्स का Interview होने वाला है, सभी सक्सेस हो जाए, सभी को अच्छी नौकरी मिल जाए। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, सो that आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिल जाएंगे। Thanks for watching.